दोस्तों, धन की परेशानी एक ऐसी समस्या है जो अगर किसी के जीवन में एक बार आ जाती है तो फिर काफी लंबे समय तक रहती है, क्योंकि माता लक्ष्मी को चंचल कहा गया है तो वह एक जगह नहीं टिक पाती हैं। इसीलिए हर किसी को एक न एक बार अपने जीवन में धन की समस्या का सामना करना पड़ता है। बहुत सी ऐसी चीजों को बताया गया है जिनका अगर बिल्कुल ध्यान रखा जाता है तो उनके जीवन में बिल्कुल भी परेशानी नहीं आती है। अगर कभी-कभार धन की समस्या से जूझना भी पड़ता है तब भी ज़्यादा दुख उत्पन्न नहीं होते हैं। काफ़ी लोग हमसे इस बारे में पूछते हैं कि धन को किस प्रकार आकर्षित करना चाहिए और ऐसे कौन-कौन से कार्य करने चाहिए जिससे माता लक्ष्मी की कृपा हमेशा घर पर बनी रहे, घर में रह रहे लोगों पर बनी रहे। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किन छोटी-छोटी गलतियों से माता लक्ष्मी रुष्ट हो जाती हैं और किन बड़े ही आसान कामों को कर कर माता लक्ष्मी को दोबारा से आकर्षित कर सकते हैं। धन की समस्या एक ऐसी समस्या है जो अगर किसी व्यक्ति के जीवन में एक बार आती है तो कई साल उसे फिर लग जाते हैं उस समस्या में निपटने में। इसी तरह से बिल्कुल कर्ज की समस्या होती है कि अगर किसी भी व्यक्ति को कर्ज की समस्या हो जाती है, वह व्यक्ति कर्ज में डूब जाता है तो काफी लंबे समय तक वह कर्ज में ही डूबा रहता है और किश्त भर भर के ही परेशान हो जाता है, क्योंकि एक बार किसी भी व्यक्ति के जीवन में धन की समस्या आ जाती है तो वह आसानी से नहीं निकल पाता है, क्योंकि धन की समस्या हो जाने के कारण हर कार्य बिगड़ने लगता है, कोई भी कार्य सही से नहीं हो पाता है। जो इंसान चाहता है नए-नए कार्य करना, वह सब कुछ कर ही नहीं पाता है और जब कुछ कर ही नहीं पाता है तो 24 घंटे ही उसके मन में और दिमाग में विचार चलने लगते हैं और जैसे ही बहुत सारे विचार उसके मन में चल जाते हैं, घेर लेते हैं, तो वैसे ही बहुत सारी चिंता भी सताने लगती है और जब भी ऐसा होता है तो फिर कोई भी कार्य बन ही नहीं सकता है। इसी स्थिति में बहुत सारे लोगों को फिर दवाइयाँ खानी पड़ती है, नींद की गोली लेनी पड़ती है, जिससे जीवन ही बिल्कुल बेकार जैसा ही हो जाता है। सब कुछ होते होते भी कुछ भी पूर्ण नहीं हो पाता है और कुछ भी नहीं मिल पाता है। तो दोस्तों, सबसे पहली जो चीज़ है, आप इस बात का ध्यान रखें कि जो घर में आपके तुलसी का पौधा रखा है, इस पौधे में घर के मुखिया को रोजाना एक लोटा जल जरूर डालना चाहिए। भगवान श्री कृष्ण ने बताया है कि तुलसी ही लक्ष्मी स्वरूपा है और जिस भी घर में होती है वहां पर कभी भी धन की समस्या नहीं है। लेकिन बहुत सारे लोग तुलसी का पौधा तो लगा लेते हैं, लेकिन उनसे जुड़ी हुई महत्वपूर्ण बातों के बारे में उन्हें बिल्कुल पता ही नहीं है। आपको बता दें कि घर का जो मुखिया होता है, अगर वह तुलसी के पौधे में कभी जल नहीं डालता है तो ऐसे घर में सब कुछ होते होते भी सब कुछ बिगड़ सा जाता है और तुलसी के कोई भी लाभ फिर उस घर में नहीं मिल पाते हैं। ये सब काम करने घर के मुखिया को बहुत ही ज्यादा जरूरी है। जो भी व्यक्ति कार्य करता है, कमाता है, जिस पर पूरा घर निर्भर है, उसको धार्मिक होना जरूरी होता है। लेकिन बहुत सारे लोगों को टाइम नहीं मिल पाता है, लेकिन कुछ छोटे-छोटे कार्य करके भी माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त की जा सकती है। रोजाना नहाकर बस एक लोटा जल तुलसी के पौधे में डालने से धन के सारे मार्ग खुल जाते हैं और सभी बाधाएं दूर होने लगती हैं। इसी तरह से आप दूसरी चीज इस बात का ध्यान रखा करें कि घर में कभी भी घर के मंदिर को ऐसे ही वीरान सा ना छोड़ा करें। काफी लोग घर के मंदिर को बहुत सजा कर रख लेते हैं, लेकिन दीपक कभी भी नहीं जलाते हैं। तो आपको बता दें दोस्तों कि घर के मंदिर में एक दीपक रोजाना जरूर जलना चाहिए, चाहे आप सुबह जलाएं या फिर शाम के समय, लेकिन घर में दीपक जलाना बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है। पुराने समय में यह नियम होता था कि हर किसी को एक दीपक जलाना होता था और पूरे घर में घुमाना होता था, तो यही नियम था जो आज के समय में बिल्कुल लुप्त हो गया है। तो आपको बता दें कि इस तरह से करने से जब आप दिए को पूरे घर में घुमाते हैं तो घर में जहां-जहां भी नकारात्मक ऊर्जाएं छुप कर बैठी होती हैं वह बिल्कुल डर कर भागना शुरू कर देती हैं और वह बिल्कुल जान जाती हैं कि इस घर में पूजा पाठ होता है और जहां पर पूजा पाठ होता है वहां पर उन्हें बिल्कुल भी लगाव नहीं होता है, बिल्कुल भी वहां पर वह रहना पसंद नहीं करती हैं। तो आप इस बात का ध्यान रखा करें कि घर में एक दीपक घर के मंदिर में जरूर जलाया करें और उसे पूरे घर में जरूर घुमाया करें। और जिन जगहों पर आपको लगता है कि वहां पर उजाला नहीं जाता है, जैसे कोनों में या किसी चीज के पीछे, तो आप जरूर वहां पर तो दीपक जरूर दिखाया करें, क्योंकि कई बार नकारात्मक ऊर्जाएं बाहर से आकर वहीं पर छुपकर बैठ जाती हैं और, और जब सभी लोग सो जाते हैं तो वह अपना कार्य बिल्कुल शुरू कर दी हैं। इसीलिए ज़्यादातर लोगों को रात के समय में बुरे-बुरे सपने आते हैं, चिंता सताने लगती है, घबराहट होने लगती है। वो इसीलिए होता है क्योंकि वह सभी नकारात्मक ऊर्जाएं अपने कार्य पे लग जाती हैं और अपना कार्य कर रही होती हैं। तो अगर आपको ऐसा लगता है कि रात को सोते समय आपको डर लगता है, घबराहट होती है, तो आप एक दीपक को जरूर जलाकर अपने पास रखा करें। आप अगले ही दिन से इसके प्रभाव खुद ही देखेंगे। उस रात आपको नींद भी अच्छी आएगी और कोई डर भी नहीं लगेगा। बस इतना करने मात्र से ही आप खुद भी समझ जाएंगे कि दीपक जलाने से बुरी शक्तियां, नकारात्मक ऊर्जाएं कितना ज्यादा डरती हैं। तो इसे बिल्कुल नियम बना लें और इस बात का ध्यान रखें कि एक दीपक को आपको, यानी कि दीपक की रोशनी को, जो घी का दीपक होता है, उसे आप अपनी अलमारी में, तिजोरी में भी जरूर दिखाया करें। काफ़ी लोग बस यही गलती करते हैं कि अपने सामान पर जिस चीज़ का वो काम करते हैं या धन पर जहां पर तिजोरी में वो पैसे रखते हैं वहां पर बिल्कुल भी ना तो दीपक जलाते हैं और ना ही दिखाते हैं। लेकिन इस कार्य को आप जल्द से जल्द शुरू करें। तिजोरी में एक दीपक को आपको रोज ही दिखाना है और इस बात का ध्यान रखें कि घी का दीपक ही आपको जलाना है। अगर आपके जीवन में दुश्मन बहुत अधिक हैं या फिर आपके घर में कोई ऐसा व्यक्ति है जो हमेशा ही बीमार पड़ता रहता है और कोई भी दवाई उसे नहीं लगती है और बुरे बुरे ख्याल, बुरे बुरे विचार आते रहते हैं मन में, तो आपको तिल के तेल का इस्तेमाल करना है। इस बात का ध्यान रखें कि अगर आप मनोकामना पूर्ति चाहते हैं, धन आकर्षण चाहते हैं, सुख समृद्धि पाना चाहते हैं, तब आपको घी का इस्तेमाल करना है। और अगर आप दुश्मनों से मुक्ति चाहते हैं, बीमारी से मुक्ति चाहते हैं और अपने जीवन को संकट से दूर करना चाहते हैं, बाधाओं से दूर करना चाहते हैं, तब आपको तिल के तेल का या सरसों के तेल का इस्तेमाल करना होता है। इसी तरह से लाल बाती का इस्तेमाल धन आकर्षण के लिए किया जाता है और काली बाती का इस्तेमाल दुश्मन छुटकारे के लिए किया जाता है। अब दोस्तों, आप इस बात का भी ध्यान रखें कि घर का जो मुखिया है, अगर रोजाना शाम को एक दीपक में चार इलायची डालकर जलाता है और पूरे घर में घुमाता है तो इससे तीव्र गति से धन आकर्षण शुरू हो जाता है। यही प्रयोग आप वहां पर भी कर सकते हैं जहां पर आपका ऑफिस है या जहां पर आप काम करते हैं। ऐसा करने से आप खुद ही पाएंगे कि आपका व्यापार दुगनी तेजी से चलने लगेगा, क्योंकि चार इलायची घी के दीपक में डालकर पूरे घर में घुमाने से और जहां पर आप काम करते हैं वहां पर घुमाने से धन की बाधाएं दूर हो जाती हैं और धन आगमन बिल्कुल शुरू हो जाता है। जरूरी नहीं है कि घर के मुखिया को ही यह सब कुछ करना है। जो व्यक्ति काम करता है, जैसे कि अगर यह आपका काम है, आप किसी बिजनेस को करते हैं या जुड़े हुए हैं, तो यह प्रयोग आप भी अपने बिजनेस के लिए कर सकते हैं। यह कुछ बड़ी ही आसान सी चीजें हैं जिन्हें करके माता लक्ष्मी की खास और विशेष कृपा प्राप्त की जा सकती है। अब दोस्तों, इस बात का भी ध्यान रखा करें कि जो आपके घर में तुलसी का पौधा है वहां पर आप कभी भी ना तो जूतों को उतारा करें, ना ही शू रैक रखा करें, क्योंकि काफी लोग ऐसा करते हैं कि घर में तुलसी के पौधे को बाहर बालकनी में लगाते हैं और वहीं पे जूते चप्पल वगैरह सब कुछ सजा कर रख देते हैं और इस बात को बिल्कुल भूल ही जाते हैं, नज़रअंदाज कर देते हैं कि जिस देवी की वह पूजा कर रहे हैं, जिस देवी से वह मांग रहे हैं, उसी देवी के पास वहां पर जूते चप्पल उतार कर रख देते हैं। तो दोस्तों, बस इसी से माता लक्ष्मी बहुत अधिक रुष्ट हो जाती हैं और फिर कभी भी व्यक्ति के जीवन में ना तो वरदान देती हैं और ना ही उसकी इच्छा पूर्ति करती हैं। तो आप इस बात का ध्यान रखा करें कि तुलसी के पौधे को ऐसे ही बिल्कुल भी ना समझा करें, बल्कि यह माता लक्ष्मी का साक्षात स्वरूप भगवान श्री कृष्ण ने बताया है, तो इसे इसी प्रकार सेवा किया करें। तुलसी के पौधे को एक चुनरी भी जरूर उड़ा कर रखा करें और समय समय पर यह ध्यान रखा करें कि तुलसी के पौधे की चुनरी कभी भी ना तो फटनी चाहिए और ना ही उतरनी चाहिए। अगर इस तरह से आप बिल्कुल ध्यान रखते हैं, तुलसी के पौधे की सेवा करते हैं, तो वह पौधा अदृश्य रूप से आपकी सेवा करने लगेगा और आपको ऐसे वरदान प्राप्त होने लगेंगे कि धन की समस्याएं कभी भी आपके जीवन में बिल्कुल भी नहीं आएंगी। इससे सभी संकट, सभी बाधाएं, परेशानियां बिल्कुल समाप्त हो जाती हैं और धन आकर्षण शुरू हो जाता है। अब दोस्तों, मुख्य उपाय भी आप जरूर समझ लें कि धन आकर्षण के लिए आप कौन-कौन सी चीजों को कर सकते हैं। सबसे पहले आप कुछ कोड़ियों को लेके आ जाएं जो समुद्र से उत्पन्न होती है, जिन्हें लक्ष्मी कोड़ी के नाम से भी जाना जाता है। बस यह आपको इक्यावन लेकर आ जानी है और इसे आपको किसी भी पूर्णिमा या अमावस्या के दिन कपूर की सहायता से जला लेना है, या फिर जैसे कि अभी नवरात्रे आने वाले हैं तो नवरात्रों पर भी आप इन्हें जला सकते हैं। और इन्हें जलाकर बस आपको किसी भी सिंदूर में मिलाकर इसे रख लेना है। और इसी के साथ अगर आप लक्ष्मी साधना कर सकते हैं तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, इससे और भी ज़्यादा सिद्धि प्राप्त होती है, माता लक्ष्मी की विशेष कृपाएं शुरू हो जाती है। लेकिन बहुत सारे लोग साधना नहीं कर पाते हैं। इसी प्रयोग के साथ साधना किस प्रकार की जाती है यह हम आपको आने वाले वीडियो में जरूर बताएंगे, लेकिन उससे पहले आप ये जान लें कि यह पेस्ट आपको किस प्रकार तैयार करना है, क्योंकि जो लोग साधना नहीं कर पाते हैं वह इसका लाभ उठा सकते हैं। केवल सिंदूर में मिलाकर आप माता लक्ष्मी की तस्वीर के पीछे या किसी भी मूर्ति के पीछे छुपा कर रख दें और रोजाना फिर इसका पेस्ट अपने माथे पर लगाया करें। इससे शरीर में धन के केंद्र खुल जाते हैं और धन आकर्षण दुगनी तेजी से शुरू हो जाता है। यह बड़ा ही आसान सा लेकिन बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली प्रयोग है। बल्कि तंत्र में इसी प्रकार का यह प्रयोग करके धन आकर्षण किया जाता है। तो सिंदूर में मिलाकर आप यह पीली कौड़ियों को रख लें और रोजाना इनका तिलक अपने माथे पर लगाया करें, सोने से पहले, कहीं जाने से पहले। इससे आपको निश्चित ही बहुत ही ज़्यादा लाभ मिलने शुरू हो जाएंगे। तो ज़रूर इन सभी चीज़ों को ध्यान रखें। अगर आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी की कृपा आप पर हमेशा बनी रहे तो कमेंट बॉक्स में ओम श्री महालक्ष्मी नमः लिखना बिल्कुल भी ना भूलें। वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर दें, जिससे और भी लोग इस जानकारी का लाभ उठा सकें। इसी तरह की खास ज्ञानवर्धक जानकारी हमेशा पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर दबा दें, जिससे आने वाले सभी ज्ञानवर्धक वीडियो आपको समय पर मिलते रहें और कोई भी वीडियो बिल्कुल भी मिस ना हो। धन्यवाद।